दोस्तों को, साथियों को प्यार भरा नमस्ते। मैं हूँ शालिनी, आप सबकी दोस्त। लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए कुछ बहुत ज्यादा करने की जरूरत नहीं होती। अपनी हैबिट्स को, अपना डेली जो हमारी रूटीन लाइफ है उसको चेंज कर कर आप अपनी लाइफ को मैजिकल तरीके से ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। तो मेरे साथ ले लीजिए 21 डेज चैलेंज। उसी लाइफस्टाइल में जिसमें आप जी रहे हैं उसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करके आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। साथ में आपको दूंगी एक मैजिकल एंजल नंबर भी जो आपके लिए बहुत यूजफुल होगा। देखिए, खाना, सोना सबका टाइम निश्चित होता है। कोई जल्दी सो रहा है, कोई बाद में सो रहा है, ठीक है। सबकी सोने का रूटीन अलग तरह से होता है। कोई प्रेयर करके सोता है, कोई अफर्मेशन करके सोता है, कोई सीधे ऐसे ही सो जाता है। थोड़ा सा इसी को हम, ये वाला जो हमारा रूटीन है, शेड्यूल है, इसी को मॉडिफाई करके अपने लाइफ को आप चेंज कर सकते हैं। मैं बहुत सिंपल सिंपल आज आपको छोटे से छह सात स्टेप्स बता रही हूं जो आपको फॉलो करने हैं। कैसे करना है? सुबह की शुरुआत से पहला स्टेप है आपका, याद रखिएगा कम से कम 21 डेज आप इसको जरूर करेंगे, क्योंकि एक दिन या एक बार दो बार कोई भी स्टेप फॉलो करके लाइफ ट्रांसफॉर्म नहीं होती है। याद रखना, उसको रूटीन में लाना ही पड़ेगा। तो आप क्या करेंगे, अपने आप को ही दे लीजिए 21 डेज का चैलेंज कि मैं 21 डेज तो ये चीज करूंगा ही करूंगा, मुझे रिजल्ट चाहे जो भी आए, चाहे आप किसी भी चीज के लिए करें। तो फर्स्ट स्टेप आपका मॉर्निंग में उठते ही क्या होगा, बिस्तर से उठना नहीं है। सुबह अच्छी नींद के बाद जैसी ही आपकी आंख खुले या आप अवेयर हो जाएं कि सुबह हो रही है, लगता है उठने का टाइम हो रहा है, आंख भी नहीं खुली है, वहां वो वाली स्टेज सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज होती है विजुअलाइजेशन के लिए। तो आपने क्या करना है, घड़ी भी देखने से पहले जब आप अवेयर हो गए कि सुबह हो गई लगता है, तो आपको पहला कदम उठाना है, विजुअलाइज करना है। वहीं लेटे लेटे बंद आंखों से इमेजिन करिए, विजुअलाइज करिए वो चीज जो आप अपने जीवन में चाहते हैं। सबके जीवन में अलग-अलग चीजों की कमी होती है, किसी को हेल्थ प्रॉब्लम है, किसी के पास पैसा नहीं है, किसी को कोई और प्रॉब्लम हो सकती है। जो आपकी प्रॉब्लम है उसी को विजुअलाइज करिए। मान लीजिए मनी को लेकर बताती हूँ, क्योंकि सबसे ज्यादा प्रॉब्लम मनी की होती है। पैसा नहीं है आपके पास, पैसे की प्रॉब्लम है, विजुअलाइज करिए मेरे पास तो बहुत पैसा है, पैसा मेरे पास आ गया है, हर तरफ से मेरे पास पैसा आ रहा है, दरवाजे खुल गए हैं, मुझे वो रास्ता मिल गया है जिससे मेरे पास पैसा आ रहा है, मेरे पास तो बहुत पैसा है। लेटे लेटे बंद आंखों से ही विजुअलाइज करिए। वैसे भी डे ड्रीमिंग करना सबको बहुत अच्छा लगता है, बंद आंखों से इधर उधर की निगेटिव चीजों में जो ड्रीमिंग होती है ना, वो सब लोग बहुत तेजी से करते हैं। कहीं ये ना हो जाए, कहीं वो ना हो जाए, गलत पे गलत सोचते चले जाएंगे। आपको निगेटिव साइड नहीं करके पॉजिटिव ड्रीम कर लीजिए, विजुअलाइज कर लीजिए, देखते जाइए, देखते जाइए, घुसते जाइए उस खूबसूरत सी पिक्चर में जो आप अपने जीवन में चाहते हैं। यानी पहला स्टेप है विजुअलाइज करना है आपको कि आपके पास अपार भंडार है पैसे का, आपके पास बहुत सारे अर्निंग सोर्सेस हैं, बहुत पैसा है आपके पास, ठीक है। अपने आप को अमीर, पैसे वाला, पैसा है ऐसा विजुअलाइज कर लीजिए। हेल्थ के लिए है तो अच्छी हेल्थ में आप हैं, विजुअलाइज करिए। पहला स्टेप आपने विजुअलाइजेशन का अपनाना है। ज्यादा भी ना कर सके, कम से कम पांच मिनट या जितना देर आप लेटे लेटे विजुअलाइज कर सकते हैं, आपका शेड्यूल जितना आपको परमिट करे उतना देर पहला कदम उठा लें विजुअलाइजेशन का। विजुअलाइज आपने कर लिया, उसके बाद जो दूसरा स्टेप आप उठाएंगे वो है खामोशी का, यानी साइलेंस। आप क्या करेंगे, विजुअलाइज कर लिया, विजुअलाइज होने के बाद अपनी एनर्जी को गेन करना है आपको। आप बैठ जाएं, आंखें बंद ही रखें, बैठ जाएं या लेटे ही रहें, खामोश रहें, साइलेंस रहें बिल्कुल। जब आप बिल्कुल शांत रहते हैं ना तो परमात्मा से आपका संबंध बन जाता है। तो आपको क्या करना है, बिल्कुल शांत होके अपनी एनर्जी को बूस्ट करना है दिन भर के लिए। खामोशी पे हमारा ध्यान नहीं जाता, हमेशा बोलना, कहना, सुनना, सुनाना, इस पे हमारा ध्यान ज्यादा जाता है। लेकिन अगर 24 घंटे में से अगर 5 मिनट 10 मिनट भी साइलेंस आपने रहना शुरू कर लिया ना, तो आप देखिए आप कितनी सारी ऊर्जा को गेन कर लेंगे। तो आपने 5 मिनट का कम से कम सेकंड स्टेप फॉलो करना है, खामोश रहना है मुझे। खामोश जब आप हैं तो आपका परमात्मा से कनेक्शन होता है, साथ में आपको मिलती है एनर्जी। तो ये कौन से दो स्टेप होगा, विजुअलाइजेशन हो गया, साइलेंस हो गया। तीसरा स्टेप आप क्या उठाएंगे, हथेली दर्शन। अभी आपने आंखें नहीं खोली थी, अब जब आप आंखें खोलेंगे तो अपनी हथेलियों के ही दर्शन करेंगे। क्यों? परमात्मा, प्रभु, तीर्थ, चक्र, सारी चीजों के दर्शन अपने हथेलियों में हो जाते हैं। तो सबसे बड़ा मंदिर आपकी हथेलियों में ही है, ठीक है। बाहर जा, बाहर जब जाएंगे तब की बात अलग है, लेकिन अब जिस जगह पे आप हैं वहां पर सबसे बड़ा तीर्थ आपके हाथों में ही है। अपने हाथों को रब करके ऐसे करके अपने हथेलियों के दर्शन करें, उसके बाद अपने चेहरे पे घुमाते हुए परमात्मा को नमन करते हुए अब आपका बिस्तर छोड़ने का समय आएगा। यानी तीसरा स्टेप है आपका हथेली दर्शन करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। हथेली दर्शन के बाद चौथा जो बहुत खास, अभी आप बिस्तर पे ही हैं, याद रखिएगा, चौथा जो बहुत ही खास स्टेप आप उठाएंगे वो ये कि आपको अपने बिस्तर से नीचे कदम वो रखना है जो आपका स्वर चल रहा हो। स्वर यानी कि देखिए, कभी हमारी समय आसान शब्दों में बताती हूँ, कभी हमारी सांस जो होती है इधर साइड से इस वाले नॉस्ट्रिल से तेज चलती है, कभी इस वाले नॉस्ट्रिल से तेज चलती है। तो जहां से आपका स्वर तेज चल रहा हो, हमारे शास्त्रों में भी लिखा है कि जे ही स्वर चले ताही पग दीजे, यानी जो स्वर चल रहा है वो ही पग आगे, वही पैर आपको आगे बढ़ाना है। तो इसमें क्या है, आपने देखा ये स्वर चल रहा है कि ये स्वर चल रहा है, बस इतना ऐसे हाथ रख के आप हाथ रखेंगे आपको तुरंत पता चल जाएगा, ठीक है। तो आपको यही देखना है, जो स्वर चल रहा है उसी स्वर से आपको पैर नीचे रख के आगे बढ़ना है। राइट, अगर लेफ्ट चल रहा है तो लेफ्ट पैर आगे रख के धरती पे रखते हुए, मनी मन माँ धरा को नमन करते हुए लेफ्ट पैर आगे रख ले। राइट चल रहा हो तो राइट पैर आगे रख के निकल जाए। याद रखना ये सफलता का सूत्र भी है। जो भी इंपॉर्टेंट काम आप करने जा रहे हैं, घर से निकले, जो स्वर चल रहा है ना, वही स्वर का पैर, उसी साइड का पैर आगे बढ़ाकर आपको निकलना है। तो ये है आपका चौथा स्टेप कि जो स्वर चल रहा है उसी से आप उठेंगे। अब आपका पांचवा स्टेप आता है जब आप वॉशरूम जाएंगे, ब्रश करेंगे, नहाएंगे। पांचवा स्टेप आप फॉलो करेंगे मिरर टेक्निक का। मिरर टेक्निक क्या चीज है? मिरर टेक्निक ये है कि शीशे में देखते हुए वो चीज कम से कम 21 टाइम्स बोलिए जो आपको जीवन में चाहिए। आपको पैसा चाहिए, I am rich. आपको हेल्थ चाहिए, I am healthy, I am wealthy, जो मर्जी हो, एक अफर्मेशन चुन लें, बना लें अपने लिए। आपकी लाइफ में क्या इंपॉर्टेंट है आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। बहुत ज्यादा मत उलझिए, इसका सेंटेंस कैसे बनाएं, कौन से टेंस में रखें, नहीं, जो आपकी जरूरत है उसके हिसाब से सोचिए कि हाँ मेरे लिए बेहतर है, ये सही है, मुझे एग्जैक्टली यही चाहिए। चुन लीजिए उसको, एक अफर्मेशन ही बनाइएगा, ज्यादा ढेर सारी मत बना लीजिएगा, ठीक है। एक अफर्मेशन बना के शीशे में देखते हुए ब्रश करते करते मन में दोहराते रहिए, मैं हेल्दी हूं, मेरी हेल्थ पूरी तरह अच्छी है, I am healthy, मेरे पास बहुत पैसा है, मैं पैसे वाला हूं, मैं अमीर हूं, मैं रिच हूं। जो मर्जी बोलना है, मिरर टेक्निक को फॉलो करिए, कम से कम 21 टाइम्स अपने आप को समझाइए। शीशे में कौन दिख रहा है, मिरर में कौन दिख रहा है, आप खुद दिख रहे हैं। तो आपको खुद को मैसेज देना है कि मैं स्वस्थ हूं। खुद को समझाने की जरूरत है कि आप स्वस्थ हो, आपके पास पैसा है, ये समझाने की जरूरत है। आपने 21 बार मैसेज देना है, कम से कम मिरर टेक्निक को फॉलो करिए। लगातार फॉलो किया, ये आपके 5 स्टेप्स हो गए। सिक्स्थ स्टेप पे आप आ जाएंगे। अगर दिन भर का जो आपका रूटीन है, तो मैंने आपसे कहा कि एक एंजल नंबर भी आपको दूंगी। तो आपको क्या करना है, नहाने के बाद एक नंबर जो आज बता रही हूं, ये नंबर है आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए। नंबर है two four comma three five two. इस नंबर को किसी भी कलर के पेन से लेफ्ट बॉडी पार्ट पे आपको लिख लेना है। ये नंबर क्या करेगा, आपको पॉजिटिव आउटलुक देगा, मींस आपके सोचने समझने का नजरिया बदल देगा। अब तक आप कितना भी निगेटिव हो, कितनी भी निगेटिव सिचुएशंस हो, ये नंबर ना आपके सोचने का नजरिया बदल देगा। कहते हैं ना कि ग्लास आधा भरा है या आधा खाली है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसे देख कैसे रहे हैं। किसी को आधा खाली दिखेगा, किसी को आधा भरा दिखेगा। तो ये नंबर आपको वही नजरिया देगा कि प्रॉब्लम्स तो हैं, लेकिन या तो आपको उसमें बैठ के दुखी होना है या उससे बाहर निकलने का सॉल्यूशन ढूंढना है। तो ये आपको सॉल्यूशन का रास्ता दिखाएगा, ये नंबर आपका नजरिया बदलेगा, पॉजिटिव आपके थॉट्स को बनाएगा। तो इस नंबर को जरूर लिख लें, ये नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। मनी टाइमली चाहिए, हेल्थ ठीक है, लेकिन अगर नजरिया बदल लिया ना तो सब कुछ आने लगता है। तो ये नंबर जरूर लिखिए नहाने के बाद, अभी 21 डेज कम से कम जरूर लिखिए। तो ये वाला आपने नंबर अपने बॉडी पे लिखा, किसी भी कलर के पेन से आपने लिखकर पूरा दिन अपना गुजारा। अच्छे पॉजिटिव लोगों के साथ मिलिए, पॉजिटिव थॉट्स रखें। ये नंबर आपको ऑलरेडी पॉजिटिव थिंकिंग देगा, तो आप पॉजिटिव ही सोचेंगे इसके साथ में। अगला स्टेप आपको रात को फॉलो करना है, वो क्या है? सोने से पहले हो ओ पोनो पोनो प्रेयर। हो पोनो पोनो प्रेयर क्या है? जीवन में या आज के दिन में या इस लाइफ में या पास्ट में मैंने जो भी गलती की, मैं अपनी हर कमी के लिए खुद को जिम्मेदार मानती हूँ। मेरे पास पैसा नहीं है तो मैं ही रिस्पॉन्सिबल हूँ। हो सकता है मैंने पैसे की कदर ना की हो, हो सकता है मैंने काम ना किया हो, तो मैं ही रिस्पॉन्सिबल हूं। तो जहां पर व्यक्ति मानना शुरू कर देना कि हाँ मैं रिस्पॉन्सिबल हूं, वहीं से सॉल्यूशन निकल आता है। तो हो पोनो पोनो प्रेयर क्या है? I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. ठीक है, सब लोग जानते हैं इस प्रेयर को। सोने से पहले पांच मिनट आंखें बंद करके इस प्रेयर को जरूर बोलिए बेड पे बैठ के। इससे क्या होगा, दिन भर आपने जो भी किया लाइफ में, अब तक आपने जो भी किया, आपने खुद को रिस्पॉन्सिबल मान के लाइफ को चेंज करना शुरू कर दिया, आप देखेंगे लाइफ शिफ्ट होने लगेगी, एक मोड़ आने लगेगा आपकी लाइफ में। तो पांच मिनट करेंगे सिक्स्थ स्टेप यानी कि हो पोनो पोनो प्रेयर, और लास्ट में करेंगे सेवंथ स्टेप विजुअलाइजेशन का। कब करेंगे? बिल्कुल सोने से पहले, जब लगे कि अब तो आंख खुली नहीं रही। प्रेयर के बाद चाहे जो करना है वो कर लीजिए, मोबाइल देखना है मोबाइल देख लीजिए। जब ऐसा लगे कि अब तो मेरी आंख खुली नहीं रही, तो उस टाइम पे जब बिल्कुल बंद हो रही है ना, तब विजुअलाइज करिए, उस चीज को विजुअलाइज करिए जो लाइफ में चाहिए। जो सुबह आपने विजुअलाइज किया था सेम वही शाम को करिए। ठीक है, ऐसा नहीं सुबह कुछ किया शाम में कुछ किया, नहीं, सुबह भी जो देखी पिक्चर वही पिक्चर शाम को फिर से देखिए। अच्छी मूवी लगती है तो हम कईयों बार देख लेते हैं ना, तो अपनी एक मूवी बना लीजिए जो चाहिए उसकी, यहां से शुरू हुई, यहां से एंजॉय किया, ऐसे ऐसे सब कुछ आ गया। वही मूवी को शाम को फिर से देखिए, बिल्कुल सोने से पहले, और सोते देखते देखते उसे सो जाना है। तो ये सात steps ऐसे हो गए जो आपकी लाइफ को काफी चेंज कर देंगे। 21 दिन इस वीडियो को देखने के बाद फॉलो करके देखिए, आपको पता चलेगा कि कैसे छोटी-छोटी चीजें आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करती हैं। तो दोस्तों, मैं हूं शालिनी, आपके लिए अच्छी-अच्छी चीजें लाती ही रहती हूं। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। आप सभी लोगों को पता है कि मैंने अपने चैनल पे मेंबरशिप स्टार्ट की है।
जो कि पेड मेंबरशिप है। मेंबरशिप का फ़ायदा ये है कि आपके कमेंट्स मुझे हाईलाइट होकर दिखते हैं और मेरा प्रयास होता है कि हाईलाइटेड कमेंट्स में क्योंकि मुझे दिखते हैं क्लियरली तो मैं उन पे ज़्यादा रिप्लाई करने के चांसेस बनते हैं। तो इसमें मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। एक सौ उन्नीस रुपए मंथली पे करके आप भी पेड मेंबरशिप पा सकते हैं। अब तक बहुत सारे लोग इसमें जुड़ ही चुके हैं, आप भी जुड़ सकते हैं, जिसमें आपके कमेंट्स का इजीली आपको रिप्लाई मिला करेगा। और भी समय समय पे अगर मुझे कुछ चीजें आपके लिए यूजफुल लगेंगी तो मैं मेंबरशिप वाले ग्रुप में देती हूँ। तो साथियों, मैं हूं शालिनी, अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। प्यार भरा नमस्ते।